Samachar News, जहां पर मिलती है आपको सिर्फ अपने काम की खबरें। भाइयों बहनों, बता देना चाहते हैं, भारतवर्ष में आने जा रही है jio स्कूटी। खुद मुकेश अंबानी जी ने इसको लेकर बहुत बड़ी घोषणा कर दी, जो हर भारतवासी का जानना जरूरी है। अगर आप लोग बढ़ते पेट्रोल के दाम से बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे तो भारत की सबसे सस्ती इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी आने जा रही है, जिसमें आप लोग अपने घर की, अपनी बहन के लिए, अपनी बेटी के लिए, अपनी वाइफ के लिए और खुद के लिए भी इस स्कूटी को इस्तेमाल कर पाएंगे। इस स्कूटी की बुकिंग कब से होने जा रही है और इस स्कूटी की बुकिंग आप लोग किस वेबसाइट से किस तरीके से करेंगे, वो आपको हम अपने इस वीडियो में बताएंगे। इस स्कूटी का लॉन्च डेट भी सामने आ गया है। आप लोग भी जानते होंगे कि जब तक jio हमारे भारतवर्ष में नहीं आया था तो हमारे भारतवर्ष में इंटरनेट कितना महंगा था। आइडिया, वोडाफोन, एयरटेल 300 रुपए का, 400 रुपए का 1 GB data बेचते थे और वो भी 3G version वाला, जो काफी ज्यादा स्लो होता था। लेकिन जब jio भारतवर्ष में आया, उसने हर कंपनी को अपने घुटनों पर ला दिया, जिसके बाद आज हर कंपनी मजबूर हो चुकी है सबसे सस्ता इंटरनेट देने के लिए। आपको हम बता देना चाहते हैं, इसी के चलते अब मुकेश अंबानी जी ने एक बड़ा कदम उठाया है और भारतवर्ष को वो सबसे सस्ती स्कूटी देने आ रहे हैं। ये स्कूटी कैसी दिखती है आप लोग हमारे इस वीडियो में देख पा रहे हैं। और इसी के साथ आप लोगों को हम बता देना चाहते हैं कि jio स्कूटी की जो कीमत सामने निकल के आ रही है, वो निकल के आ रही है 17,999 रुपए। 18,000 रुपए से 1 रुपया कम इस स्कूटी की कीमत होगी। मतलब अगर आप लोग ये स्कूटी खरीदना चाहते हैं तो 17,999 रुपए की ये स्कूटी आप लोगों को मिलेगी। इस स्कूटी की बुकिंग कब से करेंगे आप लोग, इस स्कूटी का लॉन्च डेट कब से है, वो हम आपको अपने इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आप लोग अगर भारतवर्ष की हर सरकारी योजना, हर ब्रेकिंग news के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि समाचार news पर सिर्फ आप लोगों को वो खबरें मिलती है जो आपके काम की होती है, आपके जनजीवन को आसान बना देने वाली खबरें हमारे चैनल पर लाई जाती हैं। अब हम लोग आपका समय नष्ट नहीं करते हैं, आपको हम बताते हैं कि jio स्कूटी कब लॉन्च होगी भारतवर्ष में और आप लोग इसकी बुकिंग कैसे करेंगे। आपको हम बता देना चाहते हैं, jio स्कूटी की कीमत जो होगी वो 17,999 रुपए इसलिए रखी गई है क्योंकि भाई बहनों इसमें प्रॉफिट मार्जिन खुद मुकेश अंबानी जी बहुत कम ले रहे हैं। मुकेश अंबानी जी का साफ साफ यह कहना है कि वो भारत के हित में और भी ऐसे कई काम करना चाहते हैं जिससे गरीब वर्ग वाले भाई बहन को फायदा हो। आप लोग भी जानते होंगे कि हमारे देश में इस टाइम एक बहुत बड़ा संकट आया हुआ है जिसका नाम है कोरोना संकट। लेकिन इसी बीच में प्रतिदिन 1 लाख टन जो ऑक्सीजन है वो मुकेश अंबानी जी फ्री में गरीब वर्ग के भाइयों बहनों को मुहैया करा रहे हैं। भारतवर्ष में कई बार मुकेश अंबानी जी ने चाहे रिलीफ फंड हो, चाहे जो सुनामी आ जाता है उसका फंड हो, सब कुछ मुफ्त दिया है। अब इसी के चलते हमारे देश में पेट्रोल के दाम जो बहुत ज्यादा आसमान की ऊंचाई छू रहे थे, उसको देखते हुए गरीबों के हित में बड़ा कदम उठाते हुए मुकेश अंबानी जी ने jio स्कूटी लॉन्च करने का मन बना लिया है और आने वाले 3 महीने के अंदर ये स्कूटी लॉन्च होने जा रही है। अगस्त महीना, मतलब 2021 के अगस्त में jio स्कूटी लॉन्च कर दी जाएगी और इस स्कूटी की जो बुकिंग होगी वो आप लोग किसी भी jio के शोरूम से कर पाएंगे। इसकी सबसे अच्छी बात यह होगी कि चाहे आपके पास एक भी रुपया ना हो, आधार कार्ड दिखाइए और स्कूटी ले जाइए, यह योजना रहेगी। सरल भाषा बताएं, आपके पास अगर आधार कार्ड रहेगा, आप लोग आधार कार्ड से अपनी ईएमआई बंधवा सकते हैं 700, 600, 800 रुपए की, जो आप लोगों को प्रति महीना देना होगा जब तक आपका 18,000 रुपये नहीं पूरा हो जाता है। और बिना एक रुपये दिए बिना आप लोग इस स्कूटी को अपने घर ले जा सकेंगे।
और इस स्कूटी की सबसे खासियत बात यह रहेगी, इसमें आप लोग 50 किलोमीटर प्रति घंटे से इस गाड़ी को चला पाएंगे। मतलब इस स्कूटी का जो मैक्सिमम स्पीड रहेगी वो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रहेगी। तो भाइयों बहनों, भारत के हित में मुकेश अंबानी जी ये बहुत बड़ा कदम उठाने आ रहे हैं। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आके जरूर बताएं, क्या आप लोग jio स्कूटी खरीदेंगे, क्या आप लोग मुकेश अंबानी जी के इस कदम में उनका साथ देंगे कि नहीं देंगे। कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। भारत।